हेलो प्रेंड्स वन्स अगेन वेलकम टू माई चैनल आज की मेरी रेसिपी है पटेटो चटनी बॉल बहुत ही अमेजिंग डिस है किछन की तरफ भागी और फटा फट इसे बना कर खाईए तभी पता चलेगा इसका टेस्ट तो चलिए इसकी रेसिपी को में स्टार्ट करते ह मैं बताना तो यहां पर मैंने एक मिक्सर जार लिया है और उसमें डाल देते हैं आधा कब डेसिकेटेट कोकोनट अगर आपके पास फ्रेश नारियन हो तो आप उसे भी यूज कर सकते हैं यहां पर मैं ले रही हूँ धनिया की पत्ति को बिल्कुल फ्रेश है यह दोकर डा दिया इसमें आधा इंच जिंजर डाल दिया मतलब अत्रक और साथ में डाल दिया हरी मिर्च को चार से पाच ले लिजिए काजू डाल दिया है मैंने यहां थोड़ा सा क्रंची टेस्ट आएगा और लास्ट में डाल दिया है लेमन जूस एक चम्मच के करी सब को हम अच्छ इसमें ग्रेट करके डाल देते हैं अगर आपको मॉजरेला लेना हो तो आप वह भी यूज कर सकते हैं यहां बहुत ज्यादा चीज भी हम नहीं डालेंगे इसमें सबको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया और अब इसमें डाल देते हैं नमक स्वात के अनुसान अच्छे से अब यहां पर लेंगे चार उबले हुए मैंने आलू लिये हैं और इसको हम इस तरह से ग्रेट कर लेते हैं ताकि बिल्कुल यह बारी एक जैसा ग्रेट हो जाए तो यहां पर आलू को मैंने ग्रेट कर लिया है डाल देंगे इसमें लाल मिर्स का पाउडर एक चमज के बराबर और थोड़ा सा इसमें जीरा डाल देते हैं खड़ा जीरा यहां पर मैं डाल रही हूं आधा चमज के करीब गरम मसाला डाल देते हैं छोटा चमज और यह है पनीर यह मैंने घर में तयार किया था इसलिए सकार शख्रेश लग रहे है तो यहां पर मैंने आधा कप पनीर डाल दिया है नमक डाल देंगे उसने सवाद के नूसार और कॉओंडर जाल ते सब को हम अच्छे से हाथ से मिक्स कर देते हैं ताकि मसाले सब मिल जाए और यह देखिए डो की तरह बनकर तयार हो चुका है तो अब हम यहां पर जो हमने स्टफिंग बनाई थी चटनी बनाई थी उसके ऐसे बॉल्स बना लेते हैं और आलू के टिक्की के अंदर हम इसको फि कहिल करके घर के इसको बॉल्क पुल रूप देंगे इस तरह से बना कर तियार कर लेंगे तो पहले चटनी को क्या करते हैं była कड़े चोट्पों बनार देते हैं ताकि देनी दियार कर लेते हैं तो आलू को इस तरह से लेंगे वह म alguma पंशय को बना लियार वाशकोभी साथ बॉल्स बनाकर तयार कर लिए और आवलाईंगर मैं जिख्या का अब से बाल, बना कर यह हैं और यह है ब्रैद क्रंप्स तो हम इस लारी में एक एक बॉल्स और अधेक करते हुए जाएंगे अच्छे से कोट कर लेंगे और उसके बाद हम ब्रेड क्रम्स में उसको बिल्कुल अच्छे से कोट कर लेते हैं और यह देखिए यह जो हमारा पटेटो चटनी बॉल्स है बनकर पूड़ी थरे सा तयार हो चुका है तो सारे मैंने बना कर तयार कर लिये अब इसे डी फ्राई तो देखिए बिल्कूल इस पे सुनेहरा कलर आ चुका है मतलब गोल्डेन कलर आ चुका है तो एक एक करके हम इसे निकाल लेते हैं बहुत टाइम नहीं लगता इसको प्राई करने में बहुत जल्दी यह फ्राई होकर तयार हो जाता है तो हाई फ्लेम पे नहीं करना है आप आ विल्कुल रेडि हो चुके हैं खाने के लिए अब तो इस तरीके से मैंने इसको फ्राई करकर तयार कर लिया हैं बहुत जादा भी गर्म है ये तो बड़िया ये पटेटो चट्नी बॉल्स बनकर तयार हो चुका है आप बिल्कुल स्नैक्स में इसे बनाईए खाईए कभी बन और बनाने में भी बहुत ज्यादा महनत है नहीं तो आप इसे अपने घर में जब चाहें तब बना सकते हैं क्योंकि थोड़ा से इसका अलग टेस्ट है और मजा आता है खाने में बिल्कुल हेल्ली भी है यह चलिए आपको कट करके दिखाती हूं कि अंदर से इसकी फिलिंग क अंदर से तो अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलती हूं एक और नही रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक क्यार बाइ